मेलघाट व्याघ्र प्रकल्प की आरएफओ दीपाली चौहान के बहुचर्चित आत्महत्या मामले में मुख्य आरोपी बनाए गए गुगामल परिक्षेत्र के उप वन संरक्षक विनोद शिवकुमार ने जमानत के लिए हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। याचिका पर बुधवार को सुनवाई के बाद न्यायाधीश रोहित देव ने पासपोर्ट सरेंडर करने तथा अदालत की अनुमति के बिना देश न छोड़ने जैसी कड़ी शर्तों के साथ जमानत के आदेश जारी किए हैं।
उल्लेखनीय है कि शिवकुमार की ओर से इसके पूर्व भी हाईकोर्ट में अर्जी दायर की थी। उनके खिलाफ प्रथम श्रेणी न्यायदंडाधिकारी के समक्ष चार्जशीट दायर किए जाने के कारण अर्जी वापस ली थी। 20 जून को अर्जी ठुकराई गई थी, जिससे अब पुनः हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया। उल्लेखनीय है कि दीपाली चौहान मेलघाट अंतर्गत हरिसाल वन क्षेत्र की वन परिक्षेत्र अधिकारी थी। दीपाली ने वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा निरंतर मानसिक प्रताड़ना किए जाने का कारण देते हुए त्रस्त होकर आत्महत्या की थी। यहाँ तक कि इस संदर्भ में सुसाइड नोट भी लिखकर रखा था। राज्य सरकार की ओर से बताया गया कि हरिसाल वन क्षेत्र की वन परिक्षेत्र अधिकारी दीपाली चौहान की आत्महत्या के लिए गुगामल वन परिक्षेत्र के उप वन संरक्षक विनोद शिवकुमार के साथ ही मेलघाट व्याघ्र प्रकल्प के अतिरिक्त प्रधान मुख्य वन संरक्षक एम श्रीनिवास रेड्डी भी जिम्मेदार है। रेड्डी की ओर से एफआईआर रद्द करने के लिए हाईकोर्ट में अलग से अर्जी दायर की गई है। बहरहाल याचिका पर बुधवार को सुनवाई के बाद न्यायाधीश रोहित देव ने पासपोर्ट सरेंडर करने तथा अदालत की अनुमति के बिना देश न छोड़ने जैसी कड़ी शर्तों के साथ जमानत के आदेश जारी किए।